खुलासा उसका ये है कि एक साहब भाड़े के मकान में रहते हैं, कहते हैं कि मालिक मकान भाड़ा माफ़ करना तो दूर की बात, एक ही तारीख को भाड़ा मांग रहा है। यानी इस लॉकडाउन की वजह से जिस घर में रह रहे हैं उस घर के मालिक ने इनसे किराए का मुतालबा किया है और और पहली तारीख जो महीने की पहली तारीख होती है उसी वक्त वो भाड़ा मांग रहा है। तो कहते हैं क्या सूद का पैसा दे सकता हूँ? ये इनका पूछना है। असल पूछना ये मकसद है कि चूँकि पैसा नहीं है, मालिक मकान मांग रहा है और ऐसा कोई बैलेंस नहीं है, सूद का पैसा है, वो उठा के दे सकता हूँ कि नहीं दे सकता हूँ? तो देखिए यहाँ पे दो बातें मैं आपके सामने रखना चाहूँगा। एक बात किराएदार के ताल्लुक से और एक बात मालिक मकान के ताल्लुक से। मालिक मकान हज़रात अगर मुसलमान हैं, इस्लाम को मानने वाले हैं, शरीयत को मानने वाले हैं, तो उनके हवाले से मैं एक हदीस को पेश करूँगा और उस हदीस की रोशनी में फ़ैसला करें कि इन हालात में लॉकडाउन में किराएदार के साथ क्या सलूक करना चाहिए। देखिए एक रवायत है सुनन दारमी की, हदीस नंबर दो हज़ार पाँच सौ अट्ठासी, उसमें अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि तलक़तिल मलाइकतु रूह रजुलिन मिम्मन क़ब्लकुम। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि तुमसे पहले लोगों में से किसी शख्स की रूह को फरिश्तों ने कब्ज़ किया, यानी एक शख्स का इंतकाल हुआ। फ़क़ालू अअमिल्त मिनल खैरि शैअन, तो उसके इंतकाल के बाद उससे पूछते हैं क्या तुमने दुनिया में कोई भला काम किया, कोई अच्छा काम किया दुनिया में? फ़क़ाल अल्लाह, वो कहता नहीं। आप गौर करें, एक आदमी फौत हो रहा है, इंतकाल हो रहा है और उससे पूछा जा रहा है क्या तुमने कोई अच्छा काम किया, कहता है कि नहीं। तो फरिश्ते क्या कहते हैं? क़ालू तज़क्कर, फरिश्ते कहते हैं याद करो, ध्यान दो, कोई अच्छा काम तुमने किया होगा। तो क्या कहता है वो? कहता है कुन तो उदाइनुन्नासा, कि मैं लोगों से कारोबार करता था तो उनको कर्ज़ देता था, यानी कोई चीज़ देकर और पैसा फ़ौरन नहीं लेता था बल्कि उधार रख देता था, यानी लोगों को कर्ज़ दिया करता था। उसके बाद क्या होता था? कहता है फ़आमुरु फितियानी अन युनज़िरुल मुअसिरा व यतजावज़ु अनिल मुसिरी, कहता था कि मैं अपने नौकर चाकर को हुक्म देता था कि भाई जो परेशान हाल है, जो पैसा नहीं दे सकता है, उसको माफ़ कर दो, जाने दो। तो कह रहा है कि मैंने बस यही एक काम अच्छा किया है और मुझे नहीं लगता कि मैंने दुनिया में कोई और अच्छा काम किया है। क़ाल अल्लाह, तो अल्लाह फरमाता तजावज़ु अन्हु, इस शख्स को भी माफ़ कर दो। यानी एक ऐसा शख्स जो अल्लाह के पास गया, कोई नेकी लेकर नहीं, कोई अच्छा काम नहीं किया, कोई भला काम नहीं किया, सिर्फ इतना काम किया था कि जो लोग उसके कर्जे बाकी थे उसमें जो कमज़ोर थे, नहीं दे सकते थे, उनको माफ़ कर दिया। अल्लाह ने सिर्फ उसकी इसी नेकी पर उसे बख्श दिया। ये हदीस सही मुस्लिम में भी है।
सही मुस्लिम हदीस नंबर एक हज़ार पाँच सौ इकसठ, उसमें है कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, इसी हदीस से मिलती जुलती बात है कि हुसिबा रजुलुम मिम्मन कान क़ब्लकुम, कहा कि तुमसे पहले लोगों में से एक आदमी का हिसाब किताब हुआ, फलम यूजद लहू मिनल खैर शैउन, जब उसका हिसाब हो रहा था तो उसके आमाल में यानी ज़िंदगी भर में उसकी कोई नेकी नहीं थी। एक आदमी पैदा हुआ, मर गया, कुछ किया ही नहीं, कोई नेकी नहीं किया। क्या है? फलम यूजद लहू मिनल खैर शै, उस आदमी के अंदर कोई नेकी नहीं थी, इल्ला अन्नहु कान युखालितुन नासा, लेकिन वो लोगों के साथ कारोबार करता था। और यअमुरु गिलमानहु अन यतजावज़ु अनिल मुसिर, और वो हुक्म देता था अपने नौकर चाकर को कि जो परेशान हाल हैं उनको माफ़ कर दो, बख्श दो। कहते हैं क़ाल अल्लाहु अज़्ज़ा वजल नहनु अहक़्क़ु बिज़ालिका मिन्हु तजावज़ु अन, का ये बहुत सारे लोगों को माफ़ करते फिरता था, ये तो छोटी सी मखलूक है, हम तो खालिक हैं, मैं तो ज़्यादा हक रखता हूँ कि मैं बंदों को माफ़ कर दूँ। अल्लाह कहता है इसको माफ़ कर दो, इसने दुनिया में लोगों को माफ़ किया, कर्ज़ा माफ़ किया, पैसा माफ़ किया, आज इसे माफ़ कर दो, मेरा हक बनता है कि मैं इसको माफ़ कर दूँ। अल्लाह उसे माफ़ कर देता है। तो ज़रा गौर कीजिए कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने एक शख्स जिसकी कोई नेकी नहीं थी, दुनिया में कुछ नहीं किया था, सिर्फ एक काम किया था, कर्ज़ा माफ़ कर दिया था। अल्लाह ताला ने उसके इस अमल को इतनी अहमियत दी कि उसकी वजह से उसकी बख्शिश कर दी। तो इस हदीस की रोशनी में जो मुसलमान मालिक मकान है, मैं उनसे कहना चाहता हूँ कि आप मुसलमान हैं, इस्लाम को मानने वाले हैं, आपके लिए बेहतरीन मौका है कि आप अगर माफ़ नहीं कर सकते तो कम से कम मोहलत तो दें, कम से कम उसको मौका तो दें। अगर आप उसको मौका देंगे, मोहलत देंगे, हो सकता है, और अगर माफ़ कर दें, आपका दिल बढ़ाओ, तो हो सकता है कि यही आपकी नेकी, सिर्फ ये वाहिद नेकी आपकी बख्शिश का ज़रिया बन जाए। तो ये एक बात मुझे कहनी है मालिक मकान लोगों से। और दूसरी बात जो किराएदार ने पूछा है कि जब मालिक मकान सर पे सवार पैसा मांग रहा है तो क्या मैं सूद की रकम दे सकता हूँ? इसका जवाब है कि आप नहीं दे सकते हो, आप सूद की रकम नहीं दे सकते हो। सूद की रकम ये हराम है, और जब आपकी जान जा रही हो, आप मर रहे हो, वहीं पर एक उलमा ने गुंजाइश दी है कि सूद खा सकता है, वहाँ पे तो सुअर खा सकता है, जो चाहे खा सकता है जान बचाने के लिए। जब वो मर रहा हो तो जान बचाने के लिए जो चाहे खा सकता है, उतना खा सकता है जितने से जान बच सके। लेकिन ये किराया अदा करना ये कोई ऐसा मसला नहीं है, इसलिए यहाँ पे सूद की गुंजाइश नहीं है। आप किराया उसको दें, कोई भी बंदोबस्त करके, बंदोबस्त नहीं है तो आप घर को चेंज करने की कोशिश करें। कोशिश नहीं कर सकते आप पुलिस के पास जाएं, कंप्लेन करें, मुझे लगता है पुलिस भी आपकी मदद करेगी और ऐसे शख्स के ख़िलाफ़ कार्रवाई होगी जो इन हालात में आपको ज़बरदस्ती घर से निकाल रहा है और आपसे पैसा मांग रहा है। उम्मीद है कि आपको जवाब मिल गया होगा।
ऐसे ही और वीडियोस बनाने में हमारी मदद करें। iPlus TV को जरूर डोनेट करें।